अभी रिसेंटली श्रद्धा कपूर और रणबीर कपूर को ईडी ने पूछताछ के लिए बुलाया है, जिसके बाद कई सारे सवाल उठ रहे हैं कि सिर्फ एक बेटिंग ऐप को प्रमोट करने के लिए इन लोगों को ईडी ने आखिर क्यों बुलाया है। तो देखिए, आपको बता दूं कि मामला जितना ये सीधा दिख रहा है उतना नहीं है, और ये मामला एक्चुअली सिर्फ बेटिंग का है ही नहीं, ये एक बहुत बड़ी चीज़ है और इस चीज़ का कनेक्शन डी कंपनी, माओइस्ट और Stock market से भी आ रहा है। अब क्योंकि इसका कनेक्शन Stock market से है तो सेबी भी इसमें एंटर कर सकती है। इंडिया में रिसेंट टाइम में one of the smartest scams में से एक है, जिसकी साइज ईडी के अनुसार कम से कम 5000 करोड़ है। तो चलिए इस Mahadev Betting App को और 5000 करोड़ की इस मनी लॉन्ड्रिंग के पीछे की कहानी को डिटेल में समझते हैं। नमस्कार, मैं प्रसाद आपका आज के इस वीडियो में स्वागत करता हूँ। साल 2012-13 के आसपास सौरभ चंद्रकार अपनी जूस की शॉप चलाता था और रवि उप्पल अपनी टायर की शॉप चलाता था। लेकिन इनको पैसा कमाने की बहुत जल्दी थी, इसलिए बेटिंग करने लगे और बेटिंग करते करते फिर बहुत सारे पैसे इनके डूब गए। जिसके बाद उन्हें एक चीज़ समझ में आई कि अगर बेटिंग में हमें जीतना है तो हमें टेबल के उस साइड रहना होगा, यानी हमें या तो बुकी बनना पड़ेगा या फिर बेटिंग का पूरा गेम कंट्रोल करना पड़ेगा। और इसीलिए अपने जूस और टायर की शॉप छोड़ के ये बन गए दोनों बुकी। बुके बनने के बाद फिर इन्हें लगा कि हमें कनेक्शन की बहुत इंपॉर्टेंट ज़रूरत है और इंडिया में तो बेटिंग इलीगल है, तो कभी ना कभी पकड़े जाएंगे, प्रॉब्लम्स भी हो जाएंगे। तो ऐसे में इन्हें पता चला कि दुबई एक ऐसी लोकेशन है जहां बैठकर आप बाकी कंट्रीज में बेटिंग का बिजनेस चला सकते हैं। और वहां पर उनकी मुलाकात एक शेख और पाकिस्तानी नागरिक से हुई, जिन्होंने इन्हें इस बेटिंग का पूरा गेम समझाया कि कैसे आप दुबई में बैठ के बड़े स्केल पर इस बिजनेस को बढ़ा सकते हैं। जिसके चलते 2016-17 में इन्होंने अपना ऐप लॉन्च किया, जिसका नाम रखा गया Mahadev Betting App. लेकिन अब प्रॉब्लम यह था कि इनकी टारगेट कंट्री जो थी शुरुआत में वो इंडिया थी। हालांकि बाद में उन्होंने पाकिस्तान, श्रीलंका और नेपाल में भी अपना बिजनेस बढ़ाया। लेकिन इंडिया में अगर आप बेटिंग का बिजनेस चला रहे हैं तो अगेन वो इलीगल है, और फिर पैसे कैसे आएंगे और फिर पैसों का विड्रॉल कैसे होगा, ये भी बहुत बड़े चैलेंजेस थे। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इन्होंने दो चीज़ें की। एक तो अपना बिजनेस मॉडल ऐसा बनाया कि इलीगल होने के बावजूद भी वो बहुत अच्छे से चले, और दूसरा hawala की मदद से एक अपना नेटवर्क बनाया। दोनों चीज़ों को मैं आपको समझा देता हूँ। अब जनरली क्या होता है कि कोई भी बेटिंग ऐप है तो आप वहाँ पर जाकर साइन अप कर सकते हैं, पैसे आप लोड कीजिए और उसके बाद बाकी आप बेटिंग लगाइए, जो जीते आप वो आप विड्रॉ कीजिए। अब यहाँ पे क्या था कि इनको पता था कि कभी ना कभी प्रॉब्लम हो जाएगी, हम पकड़े जाएंगे, इसीलिए इन्होंने फ्रेंचाइजी मॉडल पे बेटिंग ऐप शुरू किया, जहाँ पर जो भी पर्सन इसकी फ्रेंचाइज लेगा उसको फिर अपने एरिया में इस ऐप को प्रमोट करना है। और फिर इस ऐप को प्रमोट करने के बाद अगर किसी को पैसे उसमें डिपॉजिट करने हैं तो उसके लिए लोग एक व्हाट्सएप नंबर देते थे, जहां पर बैंक डिटेल्स दी जाती थी और जो बेटिंग करने वाला पर्सन है उसे उस बैंक अकाउंट में पैसे डालने हैं। जैसे वो पैसे डालता था, ऐप में उसको कुछ पॉइंट्स मिलते थे, जिस पॉइंट्स के बेसिस पर वो बेटिंग कर सकता था। फिर मान लेते कि वो जीत जाता है या फिर किसी कारण उसे पैसे विड्रॉ करने हैं, तो फिर एक और व्हाट्सएप नंबर उसे दिया जाता था, जहां पर उस बेटिंग करने वाले को अपने बैंक डिटेल्स मांगे जाते थे और फिर पैसे उसे ट्रांसफ़र किए जाते थे। अब यहाँ पर जो भी बैंक अकाउंट यूज़ किए जाते थे लोगों का पैसा डिपॉजिट लेने के लिए या फिर उन्हें रिटर्न करने के लिए, वो आम लोगों के थे।
आम लोगों को दो दो चार चार हज़ार रुपये देकर उनके बैंक अकाउंट खोले गए और उनको बोला गया कि अब आप सब कुछ हमें दे दो, आ, उसका एटीएम नंबर, पासबुक वगैरह सब, बैंक अकाउंट हम चलाएंगे, ये ले लो आपके वन टाइम पैसे। तो ऐसे करके इन्होंने लगभग 300 से 400 अकाउंट्स खोल लिए और फिर ये पूरा जो ट्रांजैक्शन है इस तरह से चलाने लगे। साथ ही इन्होंने उन कंपनीज को कॉन्टैक्ट किया जो बंद पड़ गई है और फिर उन्हें भी पैसे देकर उनके करंट अकाउंट्स को यूज़ करना शुरू किया। यानी शुरुआत से इनकी ये प्लानिंग थी कि कभी ना कभी हम पकड़े जाएंगे, लेकिन हम इस तरह का लेयर यूज़ करेंगे तो हमें पकड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और एक इंटरेस्टिंग चीज़, हालांकि चंद्राकर और उप्पल दोनों भी पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन इन्होंने अपने ऐप का एल्गोरिदम कुछ इस तरह से सेट किया था कि कोई कितनी भी बेटिंग करे, प्रॉफिट होगा तो वो Mahadev Betting App को ही होगा। तो ऐसे में आप सोचेंगे कि इंडिया में जो बेटिंग चल रही है इनके ऐप पर, वो पैसा आखिर दुबई कैसे जाता था? तो ये लोग क्या करते थे, जिस अकाउंट में इन्होंने पैसे लिए डिपॉजिट सामने वाले का, उसको फिर दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र करते थे, फिर तीसरे में, और फिर इस तरह से hawala network से उसे दुबई में कैश फॉर्म में पहुंचा देते थे। अब इस तरह से इन्होंने पैसा इकट्ठा किया। अब क्योंकि ये फ्रेंचाइज मॉडल पर चल रहा था तो कई बार पुलिस ने इनको पकड़ा भी, लेकिन ज़्यादा कुछ कई बार नहीं पता चला। अब यहाँ पर चंद्राकर और उप्पल को एक चीज़ बहुत अच्छे से समझ गई कि अगर हमें अपनी इस इलीगल बिजनेस को बहुत तेज़ी से इंडिया में बढ़ाना है तो हमें पॉलिटिशियंस को पैसे देने पड़ेंगे। तो इसीलिए पर्टिकुलर स्टेट्स को टारगेट करके वहाँ के जो छोटे-छोटे पॉलिटिशियंस हैं उन्हें इन लोगों ने रिश्वत देना शुरू किया। छत्तीसगढ़ का ही मामला है कि अब एक वहाँ के पुलिस डिपार्टमेंट के ऑफिशियल को भी पकड़ा गया है, जिसको भी रिश्वत दी जाती थी और उसी को ये काम दिया गया था कि तुम जो पैसा है वो पॉलिटिशियंस में बांट दो। तो इस तरह से पिछले 6-7 सालों से बड़े अच्छे तरीके से अपना ऑपरेशन चला रहे थे। अब देखिए, इलीगल चीज़ें चलाने के लिए दो चीज़ें लगती है, नेटवर्क और सेटिंग, दोनों भी उनकी अच्छी थी। और इस तरह से शुरुआत में इन्होंने हज़ारों करोड़ कमा लिए, लेकिन ये यहीं पर रुके नहीं। इनका गोल था कि और इसे बढ़ाना, इसलिए उन्होंने हैदराबाद के रेड्डी अन्ना बेटिंग ऐप को अक्वायर किया। कितने में अक्वायर किया होगा? उस कंपनी को इन लोगों ने 1000 करोड़ रुपए देकर खरीदा है। सो you can imagine कि किस स्केल पर ये काम चल रहा था। और फिर लॉकडाउन के बाद जब अपना बिजनेस बहुत तेजी से बढ़ने लगा, फिर ये अलग-अलग सेलिब्रिटीज को अपना ऐप प्रमोट करने के लिए यूज करने लगे, जैसे कि रणबीर कपूर है, बाकी लोग हैं। फिर हुआ ये कि जब बेटिंग बहुत अलग स्केल पे चलने लगी तो दुर्ग में कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया। जब उनसे पकड़ के पूछा गया कि इस बेटिंग का एग्जैक्ट ऑपरेशन कहाँ से चल रहा है, तो उन लोगों ने ऊपर वाले का नाम लिया। जब ऊपर वाले से इंक्वायरी हुई तो पता चला कि जो असली लोग हैं वो दुबई में बैठे हैं। लेकिन शायद तब पुलिस को यह आइडिया नहीं होगी कि ये जो स्कैम है इसका स्केल इतना बड़ा है। फिर क्या होता है कि स्कैम करने वाला कभी ना कभी एक ऐसी गलती कर देता है जिसके बाद उसका जो स्कैम है वो सबके सामने आ जाता है। अब्दुल करीम तेलगी के केस में भी हमने देखा था कि जब तेलगी ने बारगल पर 1 करोड़ रुपए उड़ा दिए थे, उसके बाद वो हाईलाइट हो गया था कि उसके पास इतने सारे पैसे आए कहाँ से। सेम चीज चंद्राकर के साथ हुई, इसने दुबई में अपनी शादी रखी। साथ ही इनके जो रिश्तेदार थे जो नागपुर से दुबई आने वाले थे उनके लिए प्राइवेट जेट का इंतजाम किया गया। बात सिर्फ इतनी नहीं थी, कई सारी Bollywood सेलिब्रिटीज़ और लोगों को वहाँ पर बुलाया गया, जैसे कि टाइगर श्रॉफ, हिमा कुरैशी, हिना खान और नेहा कक्कर जैसे कई सारे Bollywood से जुड़े लोग वहाँ पर प्रेजेंट थे। अब देखिए, मामला ये नहीं है कि एक स्कैमस्टर्स के इवेंट में या फंक्शन में वो लोग गए इसलिए इनकी इंक्वायरी हो रही है। इंक्वायरी की असली चीज़ क्या है पता है? वो ये है कि ईडी के अनुसार इन लोगों ने जो अपनी फीस ली वो कैश में ली, और ये जो कैश से लिए हुए पैसे हैं ईडी को लगता है कि hawala network से आए और मनी लॉन्ड्रिंग करके आए हैं, और इसलिए ईडी इनसे पूछताछ करना चाहती है कि आखिर आपके पास ये पैसा कैसे आया, और एग्जैक्टली इसका फ्लो कैसा था। इनका जो स्कैम करने का तरीका था वो बहुत ही अलग था और एक बहुत ही स्ट्रक्चर तरीका था। जैसे कि भोपाल के जो आहूजा ब्रदर्स थे वो रैपिड ट्रैवल्स नाम की कंपनी चलाते हैं, उनको ये कॉन्ट्रैक्ट दिया था कि जो भी सेलिब्रिटीज़ महादेव ऐप की और हमारी बाकी ऐप्स का प्रमोशन करेंगे उनके ट्रैवल की जिम्मेदारी आपकी। अब आहूजा ब्रदर्स के पास वो पैसे कैसे आते थे? वो वही hawala नेटवर्क से आते थे और पूरे कैश में आते थे और जो बाकी लोगों को भी जो पेमेंट्स होता था जनरली कैश में होता था। उसी तरह उन्होंने अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग लोगों को अपॉइंट किया था जिससे ओरिजिनल जो स्कैमर है उस तक पुलिस पहुंच ना पाए। अब ईडी को ऐसा डाउट है कि इन्होंने अपना मनी लॉन्ड्रिंग और हवाला का नेटवर्क इतना स्ट्रांग बना दिया कि कई सारे शायद माओइस्ट भी उनके hawala नेटवर्क का इस्तेमाल कर रहे हैं। इंट्रो में मैंने बताया था कि महादेव ऐप के एक स्टॉक मार्केट कनेक्शन के बारे में, तो आपको बता दूं इन्होंने अपने दो एसोसिएट्स को कुछ डीमैट अकाउंट खोलने बोला, जिसमें से एक था गोविंद दमानी और एक था विकास छापरिया। ये दोनों का काम था कि डीमैट अकाउंट खोलना और उसके जरिए स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना। अब जब विकास छापरिया के घर पर ईडी ने सर्चेस किए, वहां पर रेड डाली, तो वहां पर 236 करोड़ के एसेट जो है वो फ्रीज किए गए, जिसमें से ज्यादातर एसेट स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट थी। तो केडिया ने अलग अलग कंपनीज खोली थी और उनमें करीब 160 करोड़ के शेयर्स थे। अब इन सारे शेयर्स को फ्रीज कर दिए गए फिलहाल। तो यहाँ पर शायद स्टॉक मार्केट मैनिपुलेशन की भी चीज़ हो सकती है और जैसे जैसे इसका स्केल और बढ़ता हुआ दिखेगा वैसे वैसे शायद सेबी भी इसमें एंटर कर सकती है। अब तक ईडी ने 39 लोकेशंस पर रेड डाली है और लगभग साढ़े चार सौ करोड़ रुपए वहां से जब्त किए हैं। अब जैसे जैसे नई नई चीज़ें बाहर आ रही है, इंक्वायरी उस डायरेक्शन में जा रही है। अब एक चीज़ और भी यहाँ पर हाईलाइट करने जैसी है कि जब शादी थी तो चंद्रकार ये फ्लॉन्ट कर रहा था, शो ऑफ कर रहा था कि मेरे डी कंपनी से भी ताल्लुकात है, तो उस एंगल में भी आगे चलकर इंक्वायरी हो सकती है। तो जो सीधा साधा बेटिंग ऐप का जो इन्होंने चेहरा लिया है, बट उसके पीछे hawala नेटवर्क, मनी लॉन्ड्रिंग और कई सारी चीज़ें जो ये लोग कर रहे हैं, वो मेन रीज़न है इस इंक्वायरी का। और क्योंकि कई सारी सेलिब्रिटीज़ ने इस ऐप को प्रमोट किया था और ईडी का मानना है कि ये कैश ट्रांजेक्शन हो सकते हैं जहां से जो पैसा आया है वो शायद hawala नेटवर्क से आया होगा, इसलिए ईडी इनसे डिटेल में पूछताछ करना चाहती है। तो आने वाले कुछ टाइम में जल्द ही और डिटेल बाहर आएगी। फिलहाल रायपुर के कोर्ट ने नॉन बेलेबल वारंट इन दोनों के अगेंस्ट में इशू किया है। अब आगे देखना इंटरेस्टिंग होगा कि क्या मोड़ ये कहानी लेती है, बिकॉज हर पंद्रह दिन हर महीने में कहानी में अलग ट्विस्ट आ रहा है और ईडी अब इंटरनेशनल अथॉरिटीज की मदद से इन दोनों को इंडिया लाने की कोशिश कर रही है। अब एक इंपॉर्टेंट मैसेज आपको देना चाहता हूँ कि इंडिया में जो एक्टर्स हैं, एक्टिंग उनका प्रोफेशन है, तो आप उसे एंजॉय कीजिए। लेकिन अगर कोई एक्टर या फिर पर्सन आपको बोलता है कि ये पर्टिकुलर चीज़ इस्तेमाल कीजिए, तो, तो ज़रूरी नहीं कि आपको उस चीज़ को यूज़ करना ही करना चाहिए, या फिर ये अज्यूम करना चाहिए कि वो लोग अगर बोल रहे हैं कि मैं ये प्रोडक्ट यूज़ करता हूँ तो सही में यूज़ कर ही रहे होंगे। तो अभी टाइम आ गया है कि हम अपने हिसाब से डिसीजंस लें और लोगों से इन्फ्लुएंस ना हो। तो रुकते आज यहीं पर, मिलते अगले वीडियो में। और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए, और इसी तरह के वीडियोस आपके लिए हम जल्द लेकर आते रहेंगे। और आजकल हम बहुत रेगुलरली शॉर्ट्स डाल रहे हैं, तो उन्हें भी आप ज़रूर चेक कीजिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको वहाँ पर मिलते रहेंगे।